आजे के फैंस ने रोईच शेटी को बहुत बुरी तरीके से ट्रोल भी गिया है, रोष्ट भी किया है, कल के अनांसमेंट के बाग ट्विटर पे, क्योंकि उनको रोईच शेटी का पूरा प्लान समझ में आगया है, कि सब सिंगम अगें को लेके, उसका यह प्लान था ही नही लेकिन अब लोगों को यह समझ में आगया है कि रोहित शिक्टी जो है वह आजे से आगे बढ़ना चाहता है मेरे एकोडी क्योंकि पब्लिक डिमांड थी कि बैसिंगम मनाओ सिंगम मनाओ इसलिए ना चाहते हुए वह आदमी क्लियरली बोल रहा हूं मैं ना चाहते हुए यह वर्ड को याद रखो क्योंकि इस बंदे का मुझे याद है इसने जब सिंबा बनी और बाद में सूरेवंची बनी तब इसका कोई भी प्लैन नहीं था कि सिंगम अगेन बना हुए क्ई जबा भी नहीं चल रहा है अविछ से टो कुछ अच्छा नहीं चल रहा है इसलिए यह वापस ऐसे बंदे के पास गया कि दस साल बाद अचानक क्यों इसको सूजा कि भाई चलो सिंगम बना लेते हैं और इसमें गलती आहां पर आजे रहोगन की यह है कि वो तो भाई आपको पता है कि वो आपके साथ खेला खेल रहा है और आप खेलने दे रहे हो मैदा अपने दम पर एवरेज गई इतना लोगों ने फ्लॉप करने की यूटूबर्स ने कोशिश की लेकि नहीं गई फ्लॉप मैदा ने आपके पास जिसको आप प्रमोट कर सकते थे औरों में कहा दम था नीरच पांडे की मूवी इतनी बड़ी मूवी है वशकारी में ज यूट कि आपको भी हीरो बनना है वह भी हीरो नहीं जैसे वह पठान टाइगर आपको वह वह चाहिए आपको वह भी फेम तो सही आपका भी सही है कि सिंगाम अगेन ब्लॉग बश्तर है लेकिन क्या जरूरी है क्या कि अब देखो सिंपल बात है चलो सिंगम साइन हो गई तो क्या आजे लेवगण कुछ कंडिशन्स नहीं रख सकते थे, ये बंदा सिंगम अगिन में आजे लेवगण को छोड़के बाकियों के कैमियो जडाल रहा है, पहले बोलता है डीपी का जोइन करेगी सिंगम, बाद में बोलता है नहीं नहीं, करी नहीं जोइन करेगी, युनियर्स बनाना चाहते, यंग्स्टर्स के साथ, तो विकी कोशल और सिद्दार मलोतरा, हम सिद्दार मलोतरा को वो एड़ नहीं कर रहा है सिंगम में, लेकिन वो जो पुलीस है, आगे चलके वो जो उसका सीरीज आने वाला है, उसके बाद वो सिंगम में, या फिर सूर कौन हुआ, जैकी श्रॉफ तो ही उस मूवी में, और किसी, रणवीर सिंग का गल इंटोड़क्शन हो गया, कि रणवीर सिंग भी अब सिंगबा बनके आएगा, सिंगम अगल में, अरे पागल वागल है क्या, मतलब तुम जो सिंगम एक नॉर्मल पहली मूवी थी, उसमें किसी का कोई कैमियो वेमियो नहीं था, सिंगम रिटन्स में भी किसी के कैमियो की जरूरत नहीं पड़ी थी, और सिंगम रिटन्स में तो सौंग भी अच्छे नहीं थे, वो तो सिर्फ आतामाजी सटकली कब था, वो शायद तब था न, मला राग ये तो है, I think, वो मराटी स सौंग विद काजल अगरवार, सिंगम रिटन्स ठीक है, चलो करीना का पूरत ठीक था, कि सिंगम अगेन में तुमने करीना लाई, आजे लाया, दीपिका तुमको इंट्रूइस करनी थी, अच्छी बाते, और ज्यादा से ज्यादा किसी का कैमियो रख सकते थी, तो भाई, सीनियर एक्टर अक्षे कुमार का, बस खतम, पर नहीं, अब जैकी श्रॉफ तो है, वो तो भीला ने, वो जाने दो, और एक बड़ा एक्टर आने वाल है, मतलब ये, अब ये इस वज़े से ही, आजे लेगन के फैस ने इसको कोसना शुरू किया, अब सिंगम अगेन को ले जानते हो कि तुम्हें सिंगम युनियूर्स आगे बढ़ाना है, लेकिन दूसरे अक्टर के साथ, ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि इसको यूनियूर्स, कौप यूनियूर्स आगे बढ़ाना है, अगर इसको सिर्फ ये रहता ना, तो ये इतने cameos लेता ही नहीं, ये इत इसका कुछ प्लान होने वाला है, और सही भी बात, ऐसा दीख भी रहा है, क्योंकि सिंपल है, आजरेवगन लगातार इसके साथ दो बार तो काम करेंगे नहीं, क्यों सिंगम फोर साइन कर ली, पॉसिबल ही नहीं है, और इवन इंडरेकली इसने तो ये भी बोला है, ये ख के पास रनवीर सिंग भी वो डॉन में शायद इंवाल हो सकता है, अभी वो करन जोर के साथ काम कर रहे है, तक करके एक मुवी है, जो कप की आने वाली बाकी है, वो भी नहीं अभी तक आई है, तो वो भी धर्मा प्रोडक्शन, मतलब रनवीर सिंग भी बीजी है, इसको ब कुछ कया, यहाँ पेए फैंस ने तो यह तक बोला है, कि यह सिंगम का जो एक अस्तित्व है, जो सिंगम का एक इंपक्ट है, वो कम करना चाता है, मुवी में, क्योंकि सिंगम के इंट्री होगी, थेटर में इमेजिन करो कि सिंगम आ गया, करीना आ गई, दीपिक आ गया, यह तो आपको पता ही था, लेकिन जब सूर्य वंशी का इंट्रोडक्शन होगा, बात में सिंबा बीच में आएगा, तुब सोचो यार कि यह स्टोरी है यह क्या चल रहा है, मतलब यह क्या सरकस्टू है क्या, क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि मैं सिंगम अगें में किसी सूर्य वंशी को तुमने इंट्रोडूस कर लिया, ठीक था, पर वो मूवीज ही कुछ ऐसे हैं, जैसे कि अब बात में सूर्य वंशी आये थे, तो सूर्य वंशी में वो सूर्य वंशी के हिल्प करने, आक्षय आ जाता है रणवीर आ जाता है, चलो ठीक था, सुरी यह आज जाता है और रणवीर आ जाता है, क्योंकि वो दो मूवीज बिकॉज ओफ सिंगम बने थे, अब जो में मूवी है सिंगम आगे, उसमें इनके कैमियों कि क्या ज़रूरत है, अरे आजय को तुम इंट्रोडक्शन के लिए भेजो ना, जब अगर सूर्य वंशी टू आएगी सिंबा टू आएगी, तुम उसको लाव ना, ज़र सिंगम, सिंगम को क्यों इन लोगों की हेल्प ला रहे हो, यार यह क्यों, इस वज़े से लोगों ने बहुत क्लास लिए वही कल रोई चे, आप जाके ट्वीटर देख लो, बहुत कोसा है, और उनको अब यह समझ में आ चुका है, कि जब सिंगम अगेन बनेगी, तब सिंगम का जो पार्ट होगा, मान लो, दो आवर 15 मिनिट की मोई है, दो आवर 15 मिनिट, अब उस में शायद, अगर आप इतने कैमे उस डाल रहे हो, तो आजे लेगों शायद दो आवर भी नहीं होगा, वन आवर 45 मिनिट होग वो जो लेकिन 25 मिनिट ये टाइम प्रस करेंगे, कुछ सौंग्स होंगे, बीच में इन लोगों के इंट्रोडक्शन होंगे, इनके डायलोग होंगे, अरे मतलब दो आवर अगर 15 मिनिट की मोई है, तो इसमें चायद आपको देड आवर के लिए अजे देवगन की किसकी है, इसमें एक्टर की भी तो गलती है, आपको दिख रहा है कि वो बंदा बार-बार केमियोज इंट्रोडीस कर रहे है, क्या आप कुछ भी नहीं बोल रहा हो, मतलब आप एक्सेप्ट कर चुके हो कि नहीं मुझे रूईक की ज़रूरत है, और अगर है तो फिर चलो भोला टू दे दो उसको डिरेक्ट करने के लिए, वो वैसे भी मांग रहा है, मैंने सुनाया भोला टू डिरेक्शन के लिए, तो ठीक है, अगर आपको अपने आप पे इतना कॉंफिडेंस नहीं है, कि भाई अगर आप अपनी आवाज भी नहीं उटा सकती, कि नहीं भाई सिंग का इंट्रदक्शन, इससे पहले तो बोला गया था कि सिंबा इनको हिल्प करने आए गाई नहीं, पर अब जब से कल परसो से रणवीर सिंग का इंट्रदक्शन हो गया, कि रणवीर सिंग भी होने वाले उसमें, तो भाई तुम सोचो ना, आजाए पर फोकस छोड़ तो दो, आक्षे, रणवीर, कैटरीना, नहीं सरी, दिपी का, क्या पता भाई, कैटरीना भी तो होगी, आक्षे को मार, सूर्यवंशी की वाइफ तो दिखाई है, वो भी तो, क्या पता, बाद में बोल लेगा, चलो कैटरीना का भी रोले, एक सॉंग ला देगा ये शायद सूर्यवंशी और सिंबा का मिला के, मतलब वो भी दस मिनिट, पाच मिनिट सॉंग के, और मुवी के काट्डो, मतलब आपको आज ये लेगों टेखने कोई साइडबाई मिलेगा, ऐसा लग रहा है मुझे सिंगाम अगेन में, एकसेप्टेबल नहीं रहे ये बार, और ये इस वज़े से बहुत फैंस गुस्सा हुए है, पर इसको फर्ट नहीं पड़ेगा, इसको फैंस से लेना देना नहीं है, पैसा मैटर करता है, पैसा कमाना है, ज्यादा कैमे हो जिसको लगता है, ज्यादा पैसा मिलेगा, लेकिन कही ऐसा नहीं हो, मेरे भाई की ज्यादा कै लेकिन होगा क्या वालूम है जो लोग बोल रहे हैं तो भाई सिंगम नहीं चलनी चाहिए लॉस किसका है आजय का लॉस है ऐसा मत बोलो सिंगम चलनी चाहिए यही पकड़ लो कि हम क्या कर सकते वह डिरेक्टर और एक्टर की भी तो गलती वह अगर अपनी आवाज नहीं उठ सिंगम अगे बनके यह ज्यादा किसी का कैमियो हुगा तो गया क्योंकि इसके पास एक बहुत अच्छी ट्रीक इसने मिस कर दिया अगर इसको दबंग लाना था ना दबंग फोर अगर दिरेक्टर ना था प्युज क्वाइच रखी ती तो यह सुर्यम इस यह खुए शुर लाता ही झाल उर्य विसको और सिंग्य वन करने लेकिन इन दोनों का बना सकता था ये इस्ने ट्रिक मीस कर दी है और तुम मैं यह भी सुना था कि हो सलमान को भी आड करने वाले तो इतने कहा है उस्यामियों साथ थैक करो भाइ इस आत्मी को जाके जैसे बाकी कल लोगों ने कुछ टैक किया ना इसको ज़रा कुछ अब क्या बोले उसके तरफ आवाज पहुंचाओ यह फिर यह शेयर कर दो वीडियो उसके ट्वीटर पर यह वाला वीडियो कॉपी पेस्ट मार दो मेरे भाई प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं जितना ज्यादा उसे के वीडियो को शेयर करो थैंक यू